हलो फ्रेंड वाकरत है मेरे चनल में आज अपने डिसक्राइब करेंगे कि एक है क्रोस रिट्रोटर कैसे डिजाइन करें एक सीवल इंजनियर जो होता है इरीकेसं डेपार्टमेंट में उसको क्रोस और हैड रिट्रोट जाइन आना चाहिए क्योंकि जब बिकोई ने कनाल डि जैसे जैसे यह कोई मेरी कनाल है सिद्ध मुख फिल्डर कनाल है जो कि 5500 कुष्य की कनाल है इसके एक नहर के आरड़ी 35 से एक नहर निकलती है तुम पुरा वित्रीका को पानी देने के लिए क्रोश का निर्मान किया गया क्रोस का मतलब यह होता है कि इपने गयर को यह पिजया करते हैं तो पानी को हेड़ाप 2 गार के ौक्रेस में नहर में पानी कम चल रहा हो भी तो ठीक के पानी नहर में पूरा कर सकते हैं क्रोस इसलिए बनाया जाता है रोस में दो या तिम पार्ट होते हैं सबसे देख यह जो पिलर लगे हुए इनको पियर बोलते हैं साइड में विंग बोल है यह प्रोस रेगलोटर करने के लिए गेट लगाए हुए जैसे यह वन टू थरी यह थरी बाइस का विए 24 का रोश लेट जिसमें दोफ दो पिक से अब इसकी डेजैन देखते हैं दिससे यह तो इसको इसको कई जो है का रूशेप में इसको बोलते हैं विंगडो दोने साट में वह विंग बोल है कि यह पियर है और इनके बीजों बीच में इनको गुरूब्स बोलता है इनकी सब की डिजाइन होती है कैसे करते हैं देखते हैं थोड़ सब्सक्राइब करता हूं आपको जब यह कंस्ट्रक्शन हो रहा था मेरे साइट पे तो मैंने कुछ फोटोग्राफ्स लिये थे थे थो कि डाले जा रही है रही है और यह पास में जो बीच का प्राफ कि हो गया है साइड में यहां भी उत में Japanese ते फैनल परेला्यकि करते ही और कि लिज ost को बोलता है यह देखिए तोड़ा यह पूटट है यह जो स्ट्रक्सर बनाया हुए क्रस्ट के बाद जो पानी गिरेगा उसका अगे मनाया गया है इसे लॉंचिंग बोलते हैं और इसमें फिल्टर लगाया जाते हैं ताकि जब पानी गिरे तो बेड़ को नुक्सान ना देवे और जो टोटा जो लेंट होती है कि रोश रगलोटर की वह वो दोनों साइड के विंग वोल से काउंट होती है डाउन्स्ट्रीम अप्स्ट्रीम से अगर अपने बात करें देखें जैसे यह जो यह जो लेंट है या इसमें दिखनी रहा करस्ट करस्ट आगे कि जो लेंट होती है वह ज्यादा होती है इस कंपरेंज इंटू यह इन दूनों के बीच को जो दूरी है इसको बोलते है किलियर वाटर वे यह अपना वाटर वी होता है इसके वाटर यहां से फूलो करेगा और जिस करस्ट पर होता है उसको करस्ट बोलते है इसके उपर एच कितने है वह उपने find out किर लेते हैं और लगबग तोड़ा सा क्रेटर यह होता है कि जो पीछे डाउंस्ट में बैड होता है उससे आधा फिट एक फिट विट उन्चा क्रोस एक लेटर होता है कि यह दिजैन पर चलते हैं मैं एक्सल सीट पर त्यार कर रखिए जो आपको डबलो आड़े की वेपसाट पर भी मिल जाएगी देखिए एक पर आप इसली डाटा फिट करोगे तो अपने आप ड्रोइंग समेथ आपका पर इसलोट डिजैन हो जाएगा पहले देखते हैं क्या क्या डटा मेरे को चाहिए रिक्वाइड डाटा चाहिए जैसे डाउंस्ट्रीम का फूल सप्लाई किते क्यों में की नहर है डाउंस्ट्रीम में कितने क्या फैसल है डाउंस्ट्रीम में क्या बेड लेवल है अप्स्ट्रीम डाउंस्ट्रीम का बेड लेवल के है डाउंस्ट्रीम बिड़त ओफ किनाल के है डाउंस्ट्रीम किनाल का बेड लेवल के अप्स्ट्रीम का प्रसल यह जो data है आपको सब प्रूल डाटा नहार के जो एल सक्षिन होता है वहाँ से मिल जाएंगे जैसे मैं आपको दिखाता हूँ मेरे पास एल सक्षिन है कनाल सके उसके अंदर आपको यह data मिल जाएंगे जैसे फूर एजम्पल मैंने यह कोई कैनाल काल सक्षिन ओपन कर रहा हूँ उसमें data मिल जाएंगे मुआ फिर टाइम लग रहे है जहां से कोई नहीं निकालने है उसके बाद ही इसमें डाटा जो होते हैं नहीं कैल सक्षिन लेते हैं दिया है जैसे बैड लेवल दिया हुआ है एफसल दिया हुआ है फ्रीबोर्ड दिया हुआ है फुल सप्लाइड दिया हुआ है बैड स्लोब वेलोसिटी जो वेलोसिटी है पहुंचे यह वेलोसिटी भी दीविए तो ओल्ल डाटा जो आपको चाहिए है आपको तो लोकेशन फाइंड करने के किस पॉइंट के उपर मुझे किनाल के पर किलो से लिटर बनाना है तो उसका डाटा आप किनाल के एल सक्षिन से पूट कर सकते हो मैंने यह सीट बना रखिये इसमें डाटा है यह डाटा मैंने ले लिए जैसे मेरे जो किनाल थी 600 कुशेक्स की थी है मतलब क्यूं मेक में 16 पुइंट 92 हो गई उसका फसल है 209 है बैड लेवल 205 है किनाल की बिट ले लिए मैंने 36 पर विशाज थिए 365 यह डाउंस्ट्रिम की जाओंगा यह जैसे आपका कोई महभुब सक्क्षन है तो उसमें कैसे डिजैन करें इसमें बिर्त कैसे लेते हैं सेंट इरिया होता है जहांँ खतम होगा जो बिर्त सेग्मेंट इरिया क्योंगी वह ही इसमें बैट लिया जाएवीगा है कि दूसरा है अब स्टिर्म्स आर्ट में करनार का बेड लेवल यह सब डाटा में ले लिए और मैं इस एक्सल सीटर पूट कर दू आनको है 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 के शुम कि अपने अपने आप डिजाइन हो जाएगा थोड़ा बहुत स्मूग तो मैं अपने करता रहूं हां यह ड्रोइंग होती है क्रोश लेवल क्रोश गुर्ट होता है जिसके सिस्टरन जी सिस्टरन बैड लेवल या जितनकी सितने कर्ष लेवल की दूरी होती है जिर से एक पर ये कट वोल हुटे है यहां से अप स्स स्रीम कट और बोल जाए नbuat के टय वरज लेंट रोट रहं होते हैं Wahr हुं यहांत अपने में लगा जाता है इसको कर्स्ट कट पाइल है इनकी अपने डिजाइन करते हैं यह सफ्टर जो मन रहा हूँ इसमें आपको सिर्फ वेल्वी पूट करनी है इस लिए आप जैसे वेल्वी पूट करते हैं कि अपने आप यह सफ्ट पर लेता रहेगा और आपका क्रॉस्ट डिजाइन हो जाएगा पहला पॉंट पीछे बेड ताफ स्टेंगा उससे पॉंट पंद्रा लेके पॉंट पांच-पचास मिटर तक का अपने हाइट बरक लेता है मतलब शैन से लेके आदा मिटर के हैट तक अपने उसको अब रखते हैं करस्ट को जैसे यहां वेल्यू थी दो सो दो सो पांच पॉंट पिछे सेवंट टो फाइब स्में पॉंट थी मैंने अजिम कर लिया कि पॉंट एक पिट मैं उसको अप्स्ट्रिम के बेड़ से उंचा रखूँ हों उंचा रखूँ हों तो यह कर्स्ट लेवल मैंने फिक्स कर लिया 20 पिए 206 पॉंट 05 यह उसका करस्ट लेवल आगे हैं डिजाइन का फॉर्मॉला होता है इसमें दिशाज का फॉर्मॉला था डिजाइन जो निकालते हैं वो Q is equal to करन pee बॉया लेख़ आग्राइक यह क्या भी किया है तो इसको रिजाइन का लिए है फ्री फुलो और थैस का होता है सी टु क्या होता है मैं आपको दिखाता हूं यह बुक जो है अरुड यारुडळा की अपनी है इसली देख सकते उसको कि मैं आपको keep the ने भी आपको डिजाइन तो फ़्रीस के बार से यह है ने ही होता है, आप स्ट्रीम番 में अबैड तो उर असे होता है और डाउन स्ट्रीम में में कृस्क्क और एपसल में ऑकडिये होता है देखो इसमें लिखा हो ना पॉंट तीस से एक मिटर आए देन रख सकते हैं तो मैं कहूंगा कि आप जब भी कोई कि डिजाइन करो तो इसका जो बुक्स होगर है यह आई इस कोड है वो जुरू पड़े अच्छा बहुता रहा हूं आपको आई इस कोड भी इसके होते हैं जो आई इस कोड है वो कि दू आई इस कोड होते हैं इसमें डिजाइन वेल्यू कैसे पुट करेंगे क्या करेंगे सिंबल्स सब की नोलेज दीएगे इसमें क्या लाइंग में रखते हैं पियर क्या होता है विंग बॉल क्या होती है सब प्रेवारे में लेटर से दिया है कि एकक्टिव वाटर भी कैसे नोज़के ने ए अगर अबने जिसे यह अलागला के वेल्यू के लिए जैसे अपने पिद्लर जो लगाते हैं अगर जैसे इस टlike पिलर तो पिलर क्या की वेल्यू क्यरलेंगे की भिल्यों फोणी का है तो क्या लेंगे यह ग्राफ दिया गए अगया से डिशार्ज करौ तो कर सकें मेजरिमेंट कर सकें है अग्जल ग्रेडियंट के लिए अगर लोग काउंट करें गो भी दिया हो इसमें इसके रवे एक कोड हो रहे है 7441 कि जब भी आप कोई डिजाइन करना हो पहले कोड को और बुक को दोनों को फोलो करें एक एक चीज अब जनका सब्सक्राइब हो जाएंगे उसके बाद आप डिजाइन करें तो बड़ा इजी रहेगा सिधा सॉप्ट्वर काम करना ठेक नहीं रहेगा आपके लिए अब जाइन है किस प्रकार करेंगे यह रूड है यहां गेट लगी का करेस्ट हो गई करेस्ट कि लेंद कितनी होगी वो सब अपने दिजाइन करें इसको ठीक तर दिजाइन में चलते हैं अपने अब वह कि छुक्त है अब सब्सक्राइब है अब सब्सक्रा की लेंथ यह असलाय कियां तक इसको बोलेंगे डाउन स ट्व श्री मिलेंड में इसको बोलते सब्सक्राइब कर लिए दूसलते वाटर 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 वे निकालने के लिए अपने पास में क्या होता है क्यों का समर्ज और फॉर्मूले जो होते हैं लेंट वाटर वे जिसको अपनों फांड आउट करना है एक जो होता है अपस्ट्रीम और डाउन्स्ट्रिंग अफसल डिफरेंस होता है और लिएसे में क्या हुआ कि मैं क्रोस्ट डिजैंन कर रहा हूं विसके। तो दोनों के क्योंफ़स्ञ में क्यों ही समतों क्योंकि मेरे किनालमे का 5SL- क्रेस्ट लेवल एक तीक है अब थोटा मैं आजूम करता हो यह वाटर वे यह डिपैंड करता है वाटर वे में कितना आजूम करता हूं आद आ यह थोटा सा आजूम लगा जो इसकी किनाल की बिर्थ है उसका दूगना लेकि चलता हूं मैं आपके यह कॉई काम नहीं आएंगा डिजाइन वेलिए सिटी है जो आपको यह सब्सक्राइब अपने अपने आप इसको कंसेडर कर लेगा फॉर्मिला अपलाई है इसमें तो इस फॉर्मिले के इंसार अपने जो फॉर्मिला इसमें Q की भी है सीवन सीटू से अपने वह अलफ हैंड करना है और इस फॉर्मिला से यहां अलफ की वैलियुयाज लैंट ऑफ लैंट ऑफ अगा जाएगी ठीक है यह तो हो गया डौडाउन फोर्मुले से अब अपने क्या करते हैं इंपिरिकल फोर्मुला भी होता है क्यों इसको इसको को पूट करते हैं यह ब्लैंच करव से होता है जो करव है अपना यहां पर इसके सी एपन सीएस की वैलूई यहां से पूट ऑच लाई है जो सॉफ्ट्वर में मनाया है मैंने इसमें अपने आप एवेलूई अकॉंट कर लेगा जो आपने डाटा फिड किये हैं इसके अच्छ अच्छ यू अच्छ जी यह एफेक्टिव बीट था गए उसकी क्लियर वेगे एक राटर यह और है कि जो फॉलुमिंग पॉर्शन इसको 60 परसेंट मिनिमम मिनिमम उसका वाटर भी होना चाहिए तो 60 परसेंट इसका 60 परसेंट किया तो पॉंट वन जिरो है यह है यह है 60 जैसे यह यहां पर 3.635 परसेंट किया तो दो पॉंट यह कुछ आया मतलब इत्रा मिनिमम से मिनिमम परसेंट ना होना चाहिए इसका और आपने क्या निकालिया है वी इसको नाइन नाइन पॉंट वन सेवन मीटर के लिए रवाटर आगे अब मैं जैसे नाइन है तो इसका एक गेट लगाऊं तो अनिक में पढ़ेगा और इसके लिए काफी बड़ा डिजाइन करना पड़ेगा तो मैं ने इसके लिए क्या किया मैंने इसको टू बाइस टू बाइस टू बाइस करके दो पेलर लगा कि मैंने हाज किलियर स्पेसिंग 3.6 रखे तो टो लेंथ उसके आगे जिसे 9.10 देखिए देखिए 10.89 इन दोनों को बिल्टिप्लाइ किया तो पाने तीन जिगह से पास होगा दो पिल्डर उसमें बीच में होंगा और पिल्डर की तूरी 3.6 मिटर होगी जिससे यह आगे दूरी हैंस ओके यह किसलिए कर रहा है कि यह जो व बाइस तो यह फैल दिखा देगा नोट ओके लिखा हुआ रहे मतलब जो डिजाइन अपने को करना है अगर उससे कम वेल्यू आइग तो अपने को दूबारी डिजाइन करना पड़ेकर इसके लिए क्यक्क्या है मैंने इसके जो बाइस है वो मैंने बढ़ा दी यह तीन करत बी प्लस में टू अन के पी के एंटू एंटू है यह वेलों कोड में भी दिये वह कोड में इसका अलग फॉर्मुला है सेम ही है बस्के नॉमिक लिए चले लगा इसका जिसे कि अध्यूर्ट कोड में बाइव दिये है कि इसका जीसे कर दो कर दो एक खीक बात है दोनों से में विल वियाएगी तो इस कोर्ड में जो वेल्यू थी इस सॉफ्ट में जो वेल्यू थी बी ए की मेरे पास आ जुका था एन नेमबर ओ पियर के पियर कोफिसेंट था राउंड लूँगा तो पॉइंट जीरो वन और पॉइंट के लिए जीरो लूँगा के अबाउट कॉंटक्स को पॉइंट की वेल्यू होती है जो मैंने कोड में दिखाया था इससे अगर बीटे निकाल कि मिल्टिपलाई अन इंटु इंटु के पी प्लस में के इंटु एची वेल्यू अपने को कोड से ही लेनी पड़ेगी जैसे वालोग कोई रेक्टेंगुलर व्यां स्वारी राउंडेड सेक्षिन है या पॉट्टेंट के लिए लग लग के कोपिसिन के विए लग लग हो कि यह अब मैंने क्या कि दो पिलर प्रवाइड कर दिया कि एक मिटर के तो जो डोटर लेंथ है वो यसे आए कि देख लूँ कि जो पिलर की जो लेंथ है वो और इसमें एक्स्ट्राइड हो जाती है आप वेल्व पूट करो अपने पाज़ाएगा आप अब टू में अपने फायड आउट करते हैं कि जो इस टेंके जो लेवल है फिस्ट्रेंगा लेवल हुआ शीट पहले का लेवल तक वेरी करता हुआ इसमें फायंड करते हैं दूसरा डाउंस्ट्रीम में जो फूर के लि क्यों में दिया हुए अल लेंथ दी हुए अब जिसे क्यों टू कि होगा क्यों अपोन में अल जहां क्यों कहा है डिजाइन डिसार्ज अपोन में जो अपने लेंथ फाइंड आउट किये कि लिए एफेक्टिव लेंट होती है 10.800 में भाग दिया तो यह आका है 1.573 क्यों में परती मेटर मतलब एक मेटर में कितना क्यों मेक मेटर पानी फुलो हो रहे हैं यह इंटेंस्टी आगई हैडलोस काउंट कर लिए हम ने डाउंस्ट्रीम अपसल और अफस्ट्रीम अप कोज उसका वो डिशार्ज कम होता है इसलिए हैंटलोस की विल्यू जीरू है यह डाउंस्ट्रीम में जो स्पेसिफिक एनर्जी कोपिशन्ट होता है यह ब्लैंज करव से आता है यह ब्लैंज करव क्या है यह ब्लैंज करव इसमें दिया हो अपने आप यह अपने आप इस वेल्यू से यहां से वेल्यू अपने आप काउंट कर लेगा है लोग उसके लिए कितना इंटेंशली पानी फॉलो होता है उसके लिए ब्रेंच करब से अपने वेल्यू आ जाएगी मेटर के अंदर स्पेसिफिक एनेर्जी डेफ्थ की कि दुजरा आता है सिस्ट्र फ्लोग लेवल क्या रहेगा तो जो डाउंश्ट्रीम का फशिल था उसमें एफ्टू की वेल्यू मैनिस करेंगे तो क्या जाएगा सिस्ट्रिम का फ्लोगा अब इनर्जी निकालते हैं कैसे निकालते हैं एफ्टिर्म के फर्मुल होता है एफ 1 इसकोल टू एफ 2 प्लस में अचल अपने एफ 2 काउंट कर चके हैड जिरू था इसमें वेल्यू आगी 1.111 अब अपने क्या depth प्रवाइड करते हैं डी 1 डी 2 energy distribution के लिए यह अपने आप ग्राफ से दो ग्राफ के जो एफ 1 एफ 2 जो ग्राफ से अपने आप आटोमेटिक ले ले गई ठीक है फ्रेंट्स यह अपने आप यह से वेल्यू पूट कर लेगा यह दे हो डी 1 डी 2 अपने आप अपने जो वेल्यू पूट किये उनके अपने वेल्यू कल्कूले करके वहाँ पूट कर लेगा इससे क्या अगर सिस्ट्र लेंथ ओप सिस्ट्र फ्रूट क्या होती है यह जो लेंथ है इस पॉइंट से लेकि यह अन्द तक की पॉइंट सिस्ट्र की है लेंथ अबने पास में आविए थ्री पॉइंट मिटर आपके अपने चाहिए तो चार मिटर दे सकते हैं तीन रह सकते हैं अपने अपने आप डिपेंड करता है आरल भी आजाएका इसका जो मिनिम्मम जो वेल्यू है इन में से अब शिस्टेंट फ्लो ले वेल्यू और बैड लेवल के वेल्यू रहेगी वह अपना सिस्टेंट फ्लो आगी मतलब इसका कहने का मतलब यह कि नहर के बैड से डाउन में नहीं जाना चाहिए अब अपने अप्स्टेंट फाइल और डाउन स्टेंट इसको कट अफ वाल भी बोलते हैं इसके बारों कोड में टिटिल दिया हुए आप पड़ोंगे इसके बार में 653 वन के अंदर सीट फाइल जो होती है अप स्ट्रीम में वह बैड के बराबर लेवल लखा सकते हैं उसका और जो डाउन स्ट्रीम में जो होते हैं इसकी जो लैंद्थ है वह जादा गयराई जाधा होती है इस फिगर में देख सकते हुए इसमें देखो सरी यहां पर ज्यादा कम वेल्यू है और यहां जादे जैसे इसकी जो वेल्यू है जाद आएगी इसकी वेल्यू कमाई यह 203.59 है यह 204.13 इसकी निजगालने का फॉर्मूला फिक्स है क्यू विजकल टू इंडेंस्टे में जो निकाली थी उपर यहां इसकी इन में से वैनिम्म वेल्यू चूज करते हैं में जो में जो चूज करेंगे को किनाल करें देख सेले सुब्ट्रेक्ट करेंगे तो यह वेल्यू आ जाएगी अब मिनिम्म डेफ जो कट आफ वोल की बिलिव बैड लेवल इसका फॉर्मूला रता है वाइड डी अपॉन एक जीरो यह फिक्स फी वेल्यू है इसके लिए मैं बुक में भी आपको यह तंब कुम इसके लिए वल्यू दी विए वहां वाइडी दिया वह यहां डी दिया वह सेम ही है तो आप यह देखो ना इसमें जो डाउंस्ट्रीम की जो कटो पाहिल से उसकी जदा डेप्ट आएगी इस विल्यू इस वर मुने पुट करता हूं दो डीस की वाइड की विल्यू ऊ- measured कि इसका दंस्ट्रीम में कितने साफ से और अफ सेबें कितनी साफ सेथotte यह वह बहुंक तो हो गया अफ सिम फस्थी और डीटो डाउनस्ट्रीम फस्थी तो पूट करेंगे तो कटो वेल्स की लेंथ सोरी है आजाती है इसी बरकार सेम टूट से डाउन स्ट्रिम की पाहल के लिए निकाल लेंगे जित्रा लेवल जिती डेफ्ट आई उसको सब्टक वोन कलते हैं जैसे एक पॉइंट 59 आई यह तो इसका आरल भी आजाएगा पर मसक सब्सक्राइब कर लेंगे इसको जो मिन्मीम वेल्यों होगी इन दोनों से उपने प्रवाइड कार देते हैं इसी परकार डाउन स्ट्रिम के लिए फ्रमॉलाइस में देखना तो ज्यादा वेल्यों आत्ति क्यों इसमें दो डूएड़ पे टू होता है सेम फोसिज रहेगी आब फाइंड करते हैं की टोटल फ्लोर के लियांद क्या रहेगी और एक सी डियर्जेंट क्या रहेगा मेटस्ट्रेट होता है कि अब अपसर अपस्टिम और माइनस में जो बैड है डाउन स्ट्रिम का मेक्सम जो मिनिम्मम जो बैड अन दोनों का वेल्यों रहती ह मतलब यह होता अगर अपने नहर को फुल कैप सिट्रिम लगाएं और गेट लगा दे उसके बाद जो पानी गिरेगा कितनी गहराई भी गिरेगा वह में इस टिकेट होता है और सबसे बड़ा फैक्टर ही डिजाइन में से टिकेट होता है तो यह पॉटेंट है ध्यान रखें इसको 3.27 यह डेप्ट ओप कट ओफ वाल किया यह डी वन जो यहां से नहीं कल्कुलोट की है जी इसकुल टू अच अपून डी वन अपून पाई इंटू लेमना जी क्यू जो वरत्वी एक्टिक रिटनेट तो इसकी विल्यू पने पहले ही अजीव मुकर के चलते हैं वन है अग्रीनि क्याओं अगयों तो हम निद्र और है अग्रायश्य आगया है है और हलो दोस्तों वेल्कम बेक अ जी के वेलियों अपने पास होती है तोर एपने जो दाउन डाउन के लिए लेती है वण अपन लेमड़ा की विल्यू से ग्राफ से एपनव क्या करते हैं को अगर आप कर दो तरू इसके विल्यूम ना फैंट कर लेता है यह घ्राफ है कर दो आए यह वेल्यू आगे हैं आए यह वेल्यू आगे यह वेल्यू जाती है फिर अपने जो टोटल लेंद्ध निकालने का फॉर्मुलत है बी इसकूल आफ न टो डी जाए यह वेल्यू आटी है इसको बुक में आप देख सकते हो और इसमें डी जो होते हैं डाउन स्ट्रीम करते हैं टोटल लेंद्ध है जैसे टोटल लेंद्ध मेरे पास आगी तो टोटल लेंद्ध करता है कि तो टोटल लेंद्ध करता है कि तोटल लेंद्ध जितनी है उसका डाउन्स्ट्रीम में टोटल परसन होना चाहिए कि तो टोटल लेंद्ध करता है जैसे डाउन्स्ट्रॉम फोलो गले तो आगी तेजस पूंट था इस अब देखते हैं ग्लेसी डाउन्स्ट्म ग्लेसी तरह साब बताता हूं इसमें ड्रोश में यह डाउन्स्ट्म ग्लेसी जो पती है दो एक Ananda गारे करेके सिम होती है अवी कि दो एक के स्लोप में इसकी वेल्यू है डाउस्ट में से 0.6 है ये दो फिट के आई करस्ट के जो बिट है 2.2 ये अपने फोर्म लिम से अपने आप ये वेल्यू और फान आउट कर लेगा इसे आपको कुछ नहीं करना अब स्टेम की वेल्यू आगी फिर इन सब को एड़ कर फिर टोटर वेल्यू तो अब स्टेम की वेल्यू आजएगा अब दूस्ट के विल्यू अब तो अब ये बड़ाई पॉटेंट है इस ये इस प्रत्र क्लिक्रोंश जैपने जो फ्लोर की थिकने से वह फान आउट करते हैं मिनिम्मू जो तिकने से अने लेकर चलते हैं 0.60 पॉइंट सिक्स जीरो और यहां एक फिट का है पॉइंट तीस का और यहां मिनिमम है एक एक मीटर का तो ध्यान रखिए एक क्राइटर एक कोड़ जो करते हैं अब आप सब्सक्राइब करेंगे यह अपने आप सोफट्वेट ले लेगा इसे बी अपनों को दिया हुआ है अब अपनों अपनों अल्फा भी एपन डी करेंसे उसे यह वेल्यू आजाए को इसकोड है और वैसे इस करो में मिल जाएंगा आपको उसे वेल्यू आजाएगे लेमडा की वेल्यू आगी 5D 5C इसी परकार बीटेस आजाएगा सब आजाएंगे इन से तो यह जो ठिकने से आती रहेंगे डाउंस्ट्रिम यह अप्स्ट्रिम सेम प्रोसेसे देगा इसमें अल्फा लेमडा 5E1 5D1 BE की वेल्यू आजाएगे से प्रेसर की वेल्यू इस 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 भी वेल्यू को मैंने इस ड्रोइंग से टेस्कर रहा है यह द्रोइंग के वेल्यू यहां से पूटप हो जाएगा इस परकार आपका एक रोस इक्रोसेटर डिजाइन हो जाएगा मौक्विशेब आप इसको एक्शुट करवा होगा यह एस्टमेंट बनाओ इसमें आप यह तो इसलिए मणा सकते हो बट जो विंग वोल है उसकी डिजाइन में अगले जो वीडियो मना वह उसमें विंग डिजाइन सेके हैं तक कि अपने को एक कम्प्लीट स्ट्रूर मना आजाज के यहां जो गेट लगे उसके लिए आप गयर कि लिए लग के तसके पहेसलग प्लस प्रीडत के हर उसके उनदर क्रशा कर सकते हैं जैसे यह दिजैन कर दिया और पूप स्वूटो स्ता कर जाता हूं आपको जिसमें इस एप अपैमेंट हो गया WellOOOO zajomada यह यह जो है नीचे यह Original क्रेस्ट बोल और गयी कि अब हो गया है इसके अंदर गुरूब है यह 2 टू बीयर का है एक एक प्र टू बियर यहां यहां गेत लगेंगे मैंने जो डिजाइब कहता समय थे एक दो प्र अब अब ये पीयर जो है वो कॉनिकल लिया गया इसकी अलग वेल्यू को अपिसेंड की वेल्यू थी यह पॉइंटिंग कर रहे हैं विंग बॉल पर विंग बॉल की चोड़ाई है लग बग 2 या 3 मेटर बॉटम सुरू होती है उपर जितना कि डोबल उतर करती है यह इसके उपर रोड़ क्रोस करने के लिए वियार भी मनी हुए है यह देखिए आपको यहां दिखराव यह गुरूब छोड़े गए जहां पर कपड़ को गेट स्ट्रेक्चर लगाया था सकी कि इस गुरूब के अदर गेट जो लगाएंगी वह गेट है गेट की प्लेट आएगी अच्छाओ इसमें देखिए है यह जो है यह राउंड सेप का यह राउंड सेप का पियर मन रहे पियर की जो लेंध है लेंध इतनी उत्तिय है जितना व्यार भी प्लस में गेट सिरा जैसे वीर्वी के दिस्टेंस थी हमारे अरियम से 5,5 मिटर थी और 2,5 मिटर के उसमें गेट ऑपरटेक्न के लिए जगांदी की थी ये वीर्वी के लिए फांडेशन और वो पियर हो गया और यही आकर जाके विंग बनेगी यहां जैसे विड़्द कम है यहां विड़्द जद है इसके नीचे दो-दू मिटर तक सिस्टी की गए डाउंस्ट्रीम अपस्ट्रीम दोन साइड में इस साइड में नहर जाएगे तो यह डाउंस्ट्री की गेट लग्स के लिए पूटो जाएगे तो यहां से विंग बोल स्टार्ट होते है यहां तक यह बोल रहती है फ्लेड होता है फ्लेड का जो पॉर्शन जो बोटोम होता हुग के नाल की सेक्शन ने मिलते है यह डाउंस्ट्रीम जो है इसमें सिसी हो रही है यह यह यहां देख रहर है यहां तक करस्ट लेवल है यहां तक करस्ट का लेवल है बाकी फान्ड़िस नमरक है यह सिसी हैं बहुरए ये डाइवर्जन दिये गए तो इसको काम को चलू करूने के लिए ठीक है फ्रेंड्स धन्यवाद अगर आपको वीडियो चला के लाइक करें थोड़ा बता दिता हूं जब भी आप इस पर को डिजाइन के तब पहले ठीजरी जरूर पढ़ें ठीजरी के लिए पर बस दो दो कोड है यह कोड भी हैं और बुक्स भी हैं दोनों को फोलो करें